नमस्कार, कैपिटल टीवी में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ Saba Shahid शेख। मैं आपको बताऊंगी उन चार नेता, अपराधी, आतंकी और जिहादी के बारे में जो आज चक्रव्यूह में फंसा है। उनके कारनामों को एक्सपोज करूंगी, पूरी डिटेल में इनका कच्चा चिट्ठा खोलूंगी। आज के वो चार नाम जो चक्रव्यूह में फंसे हैं वो हैं shahi idgah, दूसरे हैं nawazuddin siddiqui, तीसरे हैं irfan solanki, चौथे हैं Manish sisodiya. सबसे पहले बात shahi idgah की। श्री कृष्ण की नगरी में इन दिनों चारों ओर होली की धूम मची हुई है। देश विदेश लाखों की संख्या में श्रद्धालु होली खेलने Mathura पहुंच रहे हैं। वहीं इस दौरान अखिल भारत हिंदू महासभा ने एक लेटर Mathura जिला अधिकारी के नाम से लिखा है, जिसमें उन्होंने मांग की है कि इस बार होली पर अखिल भारत हिंदू महासभा के राष्ट्रीय कोष अध्यक्ष सहित अन्य पदाधिकारियों को shahi idgah में होली खेलने की इजाजत दी जाए। अखिल भारत हिंदू महासभा के राष्ट्रीय कोष अध्यक्ष दिनेश शर्मा ने Mathura जिला अधिकारी को मुख्यमंत्री के नाम ज्ञापन सौंपा है। ज्ञापन में उन्होंने shahi idgah में होली खेलने की अनुमति मांगी है। उन्होंने ये भी कहा है कि औरंगजेब ने भगवान श्री कृष्ण के भव्य मंदिर को तोड़कर shahi idgah का निर्माण किया था, जो कि बिल्कुल गलत है। उन्होंने कहा कि भगवान श्री कृष्ण के जन्म स्थान पर बनी shahi idgah में उनको होली खेलनी है, इसलिए उन्होंने माननीय मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के नाम पत्र लिखा है। साथ ही उन्होंने उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ को हनुमान का अवतार बता दिया। उन्होंने कहा कि सिर्फ वही shahi idgah में होली खेलने की अनुमति प्रदान कर सकते हैं। हालांकि श्री कृष्ण जन्मभूमि और shahi idgah का मामला कोर्ट में विचाराधीन है। दिनेश शर्मा ने कहा कि सीएम के नाम लिखे पत्र में उन्होंने एक तारीख से लेकर आठ मार्च तक shahi idgah में होली खेलने की परमिशन मांगी है। उन्होंने कहा कि जिस जगह पर आज ईदगाह बनी हुई है, उस जगह पर कभी श्री कृष्ण जन्मभूमि का भव्य मंदिर हुआ करता था, लेकिन औरंगजेब ने उसे तोड़कर shahi idgah का निर्माण कर लिया। लेकिन उनकी आस्था है कि जहां भगवान कृष्ण का गर्भगृह है वहीं वो होली खेलेंगे। इसके साथ ही उन्होंने विश्वास जताया कि cm yogi उनको shahi idgah में होली खेलने की परमिशन जरूर देंगे। अब देखना ये होगा कि cm yogi इस मुद्दे पर क्या फैसला लेते हैं। क्या इस साल cm yogi shahi idgah में होली खेलने की परमिशन देंगे या नहीं। अब बात nawazuddin siddiqui की। bollywood अभिनेता nawazuddin siddiqui की बीवी aliya siddiqui ने वीडियो शेयर कर बच्चों और उन्हें घर में ना घुसने देने का आरोप लगाया है। आलिया ने यह भी इल्जाम लगाया है कि Nawaz ने उन्हें सड़क पर छोड़ दिया। इसे लेकर उन्होंने सोशल मीडिया पर एक वीडियो पोस्ट की है। वीडियो में वो अपने बच्चों के साथ रोते हुए नजर आ रही हैं। आलिया ने इंस्टाग्राम पर दो वीडियो शेयर करते हुए लंबा पोस्ट लिखा। वीडियो में आलिया ने कहा कि Nawaz ने दोनों बच्चों सहित उन्हें मुंबई के बंगले में घुसने नहीं दिया।
आलिया को बच्चों समेत आधी रात को उनके हाल पर छोड़ दिया गया। साथ ही वो कहती हैं कि उनके पास सिर्फ इक्यासी रुपए हैं। वो इस हरकत के लिए nawazuddin siddiqui को कभी भी माफ नहीं करेंगी। पोस्ट किए गए दूसरे वीडियो में सभी एक कमरे में सोते नजर आ रहे हैं। आलिया ने अपने पोस्ट में लिखा कि वो 40 दिनों से Nawaz के घर में रह रही थी। पुलिस स्टेशन में एफआईआर के सिलसिले में उन्हें बुलाया गया। जब आलिया वापस लौटी तो नवाजुद्दीन ने कई गार्ड्स लगा रखे थे, जिन्होंने उन्हें घर में वापस लौटने ही नहीं दिया। आलिया का कहना है कि अपने पिता की यह हरकत देखकर बेटी बहुत रो रही है। आलिया ने जानकारी दी कि आधी रात को बेघर होने के बाद उन्हें एक रिश्तेदार के घर पर पनाह मिली। दरअसल दोनों मियां बीवी के बीच विवाद बढ़ता ही जा रहा है। एक दूसरे के खिलाफ आरोप प्रत्यारोप लगाए जा रहे हैं। हाल ही में आलिया ने शौहर नवाजुद्दीन पर बीते कुछ दिनों में गंभीर आरोप लगाए थे। वहीं एक और जहां आलिया ने अपनी वीडियो में रोती हुई बेटी और जहां वो खुद रो रही है, उस वीडियो को शेयर किया है। वहीं nawazuddin siddiqui के प्रवक्ता ने आलिया के आरोपों को नकारा है। उनका कहना है कि ये सारे आरोप झूठे हैं। वो घर Nawaz की मां का है, Nawaz फैसला नहीं कर सकता, वहां कौन आएगा कौन नहीं। घर में सिर्फ आलिया की एंट्री बैन है, बच्चों को घुसने से नहीं रोका गया है। प्रवक्ता के मुताबिक Nawaz ने आलिया को एक फ्लैट खरीद के दिया हुआ है, जिसे उन्होंने रेंट पर चढ़ा दिया है। अब ये तो वक्त ही बताएगा कि दोनों में से कौन सच्चा है और कौन झूठा। अगली खबर में बात irfan solanki की। सपा विधायक irfan solanki और उनके गुर्गों के खिलाफ इनकम टैक्स विभाग भी जल्द ही जांच शुरू कर सकता है। उत्तर प्रदेश सरकार उनकी जो संपत्तियां सीज कर रही है, उनकी एक रिपोर्ट income tax department को भी भेजी जा रही है। विभाग इस बिंदु पर जांच कर सकता है कि संपत्ति बनाने के लिए विधायक और उनके गुर्गे के पास पैसे कहां से आए। वहीं इरफान के वकील का कहना है कि उन्हें संपत्ति जब्तीकरण के आधिकारिक तौर पर कागजात नहीं मिले हैं। विवेचक ने इस मामले में गैंगस्टर एक्ट के तहत कार्रवाई नहीं की है। इसी को आधार बनाते हुए रिप्रेजेंटेशन दाखिल किया जाएगा। इसके लिए कानपुर पुलिस ने विभाग से संपर्क भी साधा है। अब तक इरफान और उनके गुर्गों की जो संपत्तियां पुलिस के जरिए सीज की गई है, उसकी एक रिपोर्ट इनकम टैक्स विभाग को भेजी जा रही है। विभाग इस बिंदु पर जांच करेगा कि अब तक बनाई गई संपत्ति में विधायक और उनके गुर्गों के पास पैसे कहां से आए। इधर संपत्ति के दस्तावेज मिलने के साथ विधायक के वकील पुलिस कमिश्नरेट कोर्ट में दाखिल करने की बात कह रहे हैं। हालांकि इरफान के वकील ने कहा है कि विवेचक ने इस मामले में कानूनी तौर से कार्रवाई नहीं की है। दरअसल पुलिस ने विधायक इरफान और उनके भाई समेत आठ लोगों को गैंगस्टर एक्ट में पाबंद किया है। इसी के तहत प्रॉपर्टी जब्तीकरण की कार्रवाई की जा रही है। इन लोगों की जो संपत्ति सीज की जा रही है, उसकी रिपोर्ट बनाकर आयकर विभाग को भेजी जा रही है। इरफान के वकील गौरव दीक्षित की माने तो संपत्ति को लेकर आधिकारिक तौर पर कागजात नहीं मिले हैं। उन्होंने कहा है कि विवेचक ने इस मामले में गैंगस्टर एक्ट के तहत कार्रवाई नहीं की है। इसी को आधार बनाते हुए रिटर्न दाखिल किया जाएगा। इरफान और उनके गुर्गे की संपत्तियों की एक रिपोर्ट इनकम टैक्स विभाग को भी भेजी जा सकती है। विभाग ये जांच करेगा कि अब तक बनाई गई संपत्ति में विधायक और उनके गुर्गों के पास पैसे कहां से आए, फिर उस पर भी कार्रवाई की जाएगी। यानी कि इरफान की जो काली करतूतें हैं उसकी जड़ें तक उखाड़ कर फेंकी जाएगी। चौथी खबर में बात Manish sisodiya की। दिल्ली के पूर्व डिप्टी सीएम Manish sisodiya की cbi रिमांड दो दिनों के लिए बढ़ा दी गई है। cbi की तरफ से कोर्ट में कहा गया है कि sisodiya जांच में सहयोग नहीं कर रहे हैं। cbi ने कोर्ट से तीन दिनों की अतिरिक्त रिमांड मांगी थी। वहीं Manish sisodiya की जमानत याचिका पर कोर्ट 10 मार्च को फैसला सुनाएगा। 27 फरवरी 2023 को पांच दिनों के रिमांड पर भेजे गए Manish sisodiya की रिमांड खत्म हो रही थी। ऐसे में उन्हें cbi की विशेष अदालत के समक्ष पेश किया गया। इस दौरान cbi ने Manish sisodiya की कस्टडी तीन दिन बढ़ाने की मांग की। cbi का कहना है कि sisodiya जांच में सहयोग नहीं कर रहे हैं। दरअसल cbi के मुताबिक sisodiya ने खास दवा की मांग की और इसमें एक दिन खराब हो गया। cbi ने कोर्ट में दलील दी कि अब दूसरे गवाहों के सामने sisodiya से पूछताछ करनी है, कुछ डिजिटल सबूत मिले हैं, इस बारे में उनसे जानकारी प्राप्त करनी है। जजों ने cbi से केस की डायरी मांगी। वहीं sisodiya के वकील दयान कृष्णन ने कहा कि sisodiya जांच में सहयोग नहीं कर रहे हैं, इस आधार पर रिमांड बढ़ाना उचित नहीं होगा। दोनों पक्षों के बीच बहस पूरा होने के बाद अदालत ने sisodiya की रिमांड दो दिन तक और बढ़ा दी। दरअसल sisodiya ने निचली अदालत में जमानत याचिका दायर की थी। याचिका में sisodiya ने cbi की पूछताछ में सहयोग का हवाला देकर जमानत मांगी। sisodiya की तरफ से कहा गया कि पूछताछ के लिए जब भी उन्हें बुलाया जाएगा वो हाजिर हो जाएंगे। उन्होंने कहा कि उन्हें कस्टडी में रखने की कोई वजह नहीं है, लेकिन इस जमानत याचिका पर कोर्ट 10 मार्च 2023 को फैसला सुनाएगा। यानी कि Manish sisodiya को इस बार होली जेल में ही मनानी होगी। फिलहाल के लिए चक्रव्यूह में मेरे साथ इतना ही। ऐसे लोगों के लिए आप क्या राय रखते हैं, हमें कमेंट्स करके जरूर बताएं। तो फिर इजाजत दीजिए, कल फिर कौन किसके चंगुल में फंसेगा नए मुद्दों के साथ फिर पेश होंगे और दिखाएंगे कई और सनसनीखेज खुलासे। तब तक के लिए देखते रहिए कैपिटल टीवी। नमस्कार।